तो यहाँ पे पहले सबसे पहले आपको मैं बताता चलूँ, ये वीडियो बिल्कुल फ्री है, इसका कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जा रहा है और ना तो लिया जाएगा। मैं बेचना नहीं चाहता हूँ, ना तो अपने आप को बेचना चाहता हूँ, ना इस चैनल को बेचना चाहता हूँ। दूसरा मैं बता दूँ, कुछ लोग हैं इस चैनल पे जो आए हैं और मेरे साथ बिजनेस करना चाहते हैं। मैं बता दूँ सर, रियली सॉरी, मैं बिजनेस के लिए बिल भी, बिल्कुल भी ओपन नहीं हूँ, ये फ्री ही रहना चाहिए। मेरे चैनल पे आप अबाउट सेक्शन में जाके देखेंगे, वहाँ पे मेरा मोटो ही यही है, education must be free for all. तो जो फ्री काम हो पाएंगे वही मैं कर पाऊंगा, ठीक। ये मेरी खुददारी समझ लीजिए या फिर मेरी जो संस्कार हैं वो समझ लीजिए। मैं अपने आप को बेच नहीं पाऊंगा, कभी भी जिंदगी में नहीं बेच पाऊंगा, ना तो कभी मैं बेचूंगा इस चीज़ को। तो वीडियो शुरू करने से सर मैं पहले आपको बता दूं, आ, ये वीडियो जैसे आपको पता है ऑलरेडी फ्री है, मैंने आपको बता ही दिया है, पर सेम पहले वाली वीडियो की तरह मैं आपसे कोई गुजारिश करना चाहूँगा, पेमेंट मुझे कोई नहीं चाहिए आपसे, सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूँगा, अगर आप किसी भी प्लेस पे जाके, पिछली बार मैंने भारत के वीर वेबसाइट जो थी वो आपके साथ शेयर किया था, हमारे जो सोल्जर्स शहीद हो जाते हैं उनकी फैमिलीज को आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं भारत के वीर वेबसाइट में जाके। आप इस वीडियो में भी अगर आप चाहें तो वो वहाँ पे जाके आप डोनेशन दे सकते हैं। जो भी गरीब आपको दिखता है या फिर अगर किसी फैमिली को आप डोनेट करना चाहते हैं, किसी अनाथ आश्रम में डोनेट करना चाहते हैं, तो आप इतना समझ के डोनेट कर दीजिएगा कि ये सॉफ्टवेयर आपने खरीदा है चार सौ पाँच सौ रुपये में, फाइव हंड्रेड रुपीज़ अगर आप डोनेट कर देंगे आपको भी खुशी होगी और मुझे भी खुशी होगी, ठीक है। आपके मन में ये रहेगा कि मैंने फ्री में कोई चीज़ नहीं ली और मेरे मन में ये रहेगा कि मेरी तरफ से उन लोगों को कुछ हेल्प हो गई मेरे माध्यम से, ठीक है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि अपने सिस्टम के version को, नेविगेशन सिस्टम के version को 4.0 पॉइंट समथिंग से लेके 4.0.1 तक जो भी सिस्टम है हमारे, उनको अपग्रेड कैसे किया जाए 7.0.5 MD में। अनऑफिशियल अपडेट था ये, पहली चीज़ तो ये। दूसरा, इसमें वीडियो कैसे प्ले की जाए, इसके बारे में बात करेंगे। तो इसके स्टेप्स सर मैंने काफ़ी कोशिश की है अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए, आप ध्यान से देखिएगा सारे स्टेप्स को और कोशिश करिएगा कि जितने भी स्टेप्स हैं आपको step by step ही चलना है। हर बार जितनी बार भी आपको एक स्टेप कंप्लीट करने के बाद में अपनी पेन ड्राइव जो है वो फॉर्मेट करनी है और फिर दूसरे स्टेप पे जाना है, ठीक है। ऐसा मत करना कि पेन ड्राइव आप मतलब उसको खाली नहीं करो और सेकंड स्टेप चालू कर दो, step by step आपको चलना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको अपना सिस्टम version दिखा देता हूँ, ये मैं अपडेट कर चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये मेरा सिस्टम version आपको दिखा देता हूँ यहाँ 7.0.5 MD है अभी मेरा सिस्टम version. तो जो लोग ऑलरेडी इसको अपडेट कर चुके हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इस version में आ चुके हैं वो अनऑफिशियल अपडेट, क्योंकि काफ़ी वीडियोस हैं यूट्यूब पे, तो 7.0.5 MD पे जो पहुंच चुके हैं उनको फर्स्ट टू स्टेप्स जो हैं वो छोड़ देने हैं, पहले दो स्टेप छोड़ देने हैं। वो पहले दो स्टेप्स जो हैं वो इस version में आने के हैं। उसके बाद में जो आपको third fourth fifth six step है, छह मतलब आगे के जो चार स्टेप हैं वो आपको करने हैं, पहले दो स्टेप नहीं करने हैं, पहले दो स्टेप सिर्फ इस version में आने के लिए हैं, राइट।
दूसरा मैं आपको बता देता हूँ कि इस वर्जन में आने के बाद में जब आप अपडेट कर लेंगे सिस्टम को, तब भी आपका जो हमने रियर कैमरा और जो रियर स्पीकर एक्टिवेट किए थे उनमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, वो वैसे का वैसा ही रहेगा। ये चारों स्पीकर आपके अभी भी एक्टिवेटेड ही हैं। यहाँ पे फ़र्क पड़ेगा, यहाँ पे जो 126 से 125 दिखा रहा था ना माइनस, वो आपका बैलेंस हो जाएगा अभी सही तरीके से, 0 1 2 3 4 आ जाएगा, ठीक है, 126 से 125 नहीं जाएगा। तो एक चीज़ तो ये हो जाएगी, और दूसरा आपको रियर कैमरा ऑन ऑफ करने का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे। तो ये रियर व्यू कैमरा, ये ऑफ और ये ऑन करने का इसमें ऑप्शन आ जाएगा 7.0.5 MD में, ठीक है। तो पहले दो स्टेप्स तो इसको कन्वर्ट करने के ही हैं। तो इस वीडियो में आपको सिर्फ दो ही चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो पेन ड्राइव और एक कंप्यूटर। तो पेन ड्राइव को आपको सबसे पहले फॉर्मेट कर लेना है अच्छी तरह से फैट थर्टी टू में, ठीक है। फैट थर्टी टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स रहती हैं ऑलरेडी वैसे, पर इसी में आपको जाके इसको फॉर्मेट कर लेना। और पेन ड्राइव आपका कम से कम दस जी बी का तो ज़रूर होना चाहिए, दस जी बी उसमें स्पेस एटलीस्ट होना चाहिए, ठीक है। मतलब सोलह जी बी का पेन ड्राइव होगा तो बढ़िया रहेगा, उससे बेटर आगे ऊपर क्वालिटी का कोई दिक्कत नहीं है। तो उसको फॉर्मेट कर लेंगे, फॉर्मेट करने के बाद में ही सारे स्टेप्स करेंगे। तो अब जब लिंक दिया है मैंने आपको, लिंक आप खोलेंगे तो कुछ इस तरह से आपको वहाँ पे गूगल ड्राइव में छः स्टेप्स की टोटल फोल्डर मिलेंगे। तो इन सबको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करके। इसमें मैंने लिख भी रखा है already step one, step two, step three. तो एक एक करके डाउनलोड करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा कि एक बार डाउनलोड करो, उसके बाद में स्टेप कंप्लीट करो, फिर दूसरा डाउनलोड करो, ठीक है। तो इसमें आपको कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं होगा। तो इस तरह से मैंने छः के छः फोल्डर जो है वो डाउनलोड करके जैसे ऐसे आपके सामने में आ जाएंगे, ठीक है। इस तरह में जिप फाइल बन के आ जाएंगी। तो आप देख रहे हैं स्टेज वन टू थ्री ऐसे करके, ठीक है। मतलब सबके आगे मैंने नाम लिख रखा है step one, step two, step three, ताकि आपको कन्फ्यूजन बिल्कुल भी ना हो कि कौन सा स्टेप पहले करना है, कौन सा फोल्डर बाद में करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको स्टेप वन जैसे करना है, तो उसके बाद में आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट हेयर करेंगे फाइल्स को, ठीक है। तो यहाँ पे एक फोल्डर बन जाएगा ये upgrade dot L G U. याद रखना जितने भी मेरी जिप फाइल्स हैं वो सब में upgrade dot L G U ही आपको आएगा, तो इसलिए कंफ्यूजन मत करना, एक एक करके स्टेप को करना। तो ये upgrade dot L G U extract जो हुआ है उसको पेन ड्राइव में हम पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद में पेन ड्राइव जो है अपने को सेफली रिमूव करना है। याद रखिएगा डायरेक्ट पेन ड्राइव को मत निकालिएगा, फाइल करप्ट हो जाती है कई बार, ठीक है। तो इस तरह से राइट क्लिक करके पेन ड्राइव के ऊपर इजेक्ट करेंगे, तो इजेक्ट करने के बाद में वो सेफली जो है वो रिमूवेबल हो जाएगी आपकी ड्राइव। तो ये इस तरह से ही आपको हर स्टेप में करना, ठीक है। मतलब इसको कन्फ्यूजन मत करना, थोड़ा टाइम लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फिर पेन ड्राइव क्या करना है, आपको सिस्टम ऑन करना है। ये फर्स्ट स्टेप है मेरा। सिस्टम ऑन करके पेन ड्राइव आपको घुसा देना है अंदर, और ये रीड करेगा। रीड करने के बाद में आपको दिखा देगा कि करंट सॉफ्टवेयर कौन सा है 4.0.6 और न्यू सॉफ्टवेयर कौन सा है 7.0.5 MD। आपको अपडेट का जो लिंक है उसको प्रेस कर देना है और वेट करना है। इतनी देर में आपकी गाड़ी बंद नहीं होनी चाहिए और बैटरी डाउन नहीं होनी चाहिए। तो ये अपने आप सिस्टम रीबूट होगा, ठीक है। एक दो बार turn off turn on turn on होगा, इस तरह से आएगा। कई बार हो सकता है आपसे कोड भी मांगेगा, तो इसको अपने आप अपडेट होने देना है और कुछ इस तरह की स्क्रीन जब आपके सामने आ जाए तो मतलब आपका जो सिस्टम है वो ऑलरेडी 7.0.5 MD में अपडेट हो चुका है। इसमें आपको एक दिक्कत ये आ सकती है कि कई बार इसमें मैप्स जो होते हैं वो चलना बंद हो जाते हैं। तो अगर आपको सेकंड जो स्टेप है वो भी इसमें कर लेंगे तो आपके मैप्स जो हैं वो lag नहीं करेंगे, ठीक है, वो आसानी से खुल जाएंगे। तो आपको सेकंड स्टेप पे भी जाना है इसी तरह से, सेकंड स्टेप में भी upgrade dot L G U file रहेगी, इसको कट करना है और पेन ड्राइव में आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद में आपको अपने लैप उसमें नेविगेशन सिस्टम में पेन ड्राइव को लगा देना। फिर जब लगा देंगे तो उसके बाद में ऐसा आएगा, तो फिर उसको अपडेट का बटन दबा देना है, अपडेट अपने आप ये होता रहेगा। एक बार सिस्टम रीबूट होगा, दूसरी बार होगा, थोड़ा टाइम लेता है ये चीज़ें, पेशेंस रखना सर, ठीक है, पेशेंस बहुत ज़रूरी है। During the time of activation बिल्कुल भी पेन ड्राइव मत निकालना वहाँ से। अगर आपको कोई डाउट होता है तब भी आप पाँच दस मिनट के लिए वेट कर लेना कि अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है। तो ये सेकंड स्टेप हो गया हमारा। अब थर्ड स्टेप है अपने को, यहाँ से अपनी स्टार्ट होती है कहानी। तो ये डीबूट फाइल है, इसको भी एक्सट्रैक्ट करेंगे और ये अपना जो वीडियो वगैरह प्लेयर है ना, यहाँ से शुरू हो जाता है वीडियो कैसे प्ले करनी है। तो ये भी अपग्रेड डॉट एल जी है, इसको भी कट करना है और पेन ड्राइव में पेस्ट करना है। याद रखना पेन ड्राइव को हर स्टेप के बाद में फॉर्मेट करना बिल्कुल नहीं भूलना, फॉर्मेट हंड्रेड परसेंट करना उसको, इसको कट पेस्ट करने से पहले। पर अब आपको यहाँ पे खास ध्यान ये रखना है, अब जितने भी स्टेप हम आगे करेंगे उनमें जब भी हम पेन ड्राइव लगाएंगे सिस्टम में तो सिस्टम पहले पूरी तरह से बंद होना चाहिए। बंद होने के बाद में ही पेन ड्राइव लगाना है वहाँ पे। मतलब मेरा कहने का ये है, जो फर्स्ट टू स्टेप्स हमने किए थे उसमें अगर सिस्टम ऑन करके पेन ड्राइव लगा देते हैं तब भी कोई इशू नहीं आता है। अब जो चार स्टेप करेंगे, चारों स्टेप में पहले सिस्टम मेरा बंद रहेगा, चाबी बंद रहेगी एकदम। तो चाबी जो है वो पेन ड्राइव सिस्टम में लगाने के बाद में ही ऑन करनी है, ठीक है। सिस्टम ऑन करने के बाद में आपको पेन ड्राइव नहीं लगाना है, सिस्टम आपका फुली क्लोज्ड होना चाहिए, शटडाउन होना चाहिए, उसके बाद में ही आपको चारों के चारों स्टेप्स जो आगे वाले हैं उसमें यही तरीका अपनाना है। फिर आपको सिस्टम में ये लगा देना है, लगाने के बाद में अपना सिस्टम ऑन करना है, ठीक है। यहाँ से वीडियो वाला अपना मामला शुरू हो गया। तो ये सिस्टम ऑन कर दिया हम लोगों ने। सिस्टम ऑन करने के बाद में नीचे डीबूट लोगो वाला ऑप्शन आना शुरू हो चुका है यहाँ पे एकदम लेफ्ट वाले कॉर्नर में। तो ये अपने आप ऑन होगा। उसके बाद में आपसे सेम इसी तरह पूछेगा, न्यू सॉफ्टवेयर इन्फो जो है नीचे में डीबूट 2.0 आ रहा है, ठीक है। तो इसके बाद में आप अपडेट पे क्लिक कर देंगे, ये भी अपडेट होगा और धीरे धीरे अपडेट होगा। आप याद रखिएगा, पेशेंस रखना, ठीक है। एक बार सिस्टम आपका ऑफ हो जाएगा, ऑफ होने के बाद में फिर वैसे ही ऑप्शन आएंगे, ऑप्शन आने के बाद में दोबारा ये अपग्रेड इस तरह से लेगा, तीन चार बार अपग्रेड लेगा। इसका मतलब ये है कि आपको बंद नहीं करना है सिस्टम अपना, थोड़ा पेशेंस रखना आप, जब तक कि आपको लगे कि हाँ अब तक मेरा सिस्टम पूरी तरह सही हो गया। अब ये बंद हो चुका है सिस्टम मेरा, ठीक है। बंद होने के बाद मैं अब फोर्थ स्टेप पे जाऊंगा। तो फोर्थ स्टेप जो है वो वीडियो प्लेयर वाला है, इसको भी एक्सट्रैक्ट करेंगे, same upgrade dot L G U वाली फाइल खुलेगी, इसको कट पेस्ट करेंगे पेन ड्राइव में। याद रखना पेन ड्राइव फॉर्मेट करना नहीं भूलना बिल्कुल भी। पेन ड्राइव तो आप जितनी बार लगाओगे उससे पहले फॉर्मेट करना ही करना है आपको, ठीक है। तो ये पेस्ट कर दिया मैंने upgrade dot L G U file, ठीक है। थोड़ी सी बड़ी फाइल है थोड़ा टाइम लगेगा इसको अपडेट होने में भी, सिस्टम में भी, तो इसको इजेक्ट कर देंगे रिफ्रेश करने के बाद में सेफली, ठीक है। यही प्रोसीजर आपको हर बार करना है, मैं बता देता हूँ। फिर उसके बाद में आपको सिस्टम में पेन ड्राइव अपना लगा देना है। पेन ड्राइव लगाने के बाद में अपने आप ये मांगेगा नीचे super mod three point one point five one favour M करके, सेम अपडेट का बटन दबा देंगे। ये उसके बाद में थोड़ा टाइम लेता है, ये लंबी फाइल है थोड़ी, तो बड़ी बड़ी फाइल है। तो इसके बाद में कुछ ऐसा आपके सामने नज़ारा आएगा। दोबारा ये सिस्टम जो है रीबूट होगा। रीबूट होने के बाद में फिर से ये अपडेट ऐसे ही लेगा, मतलब आपको सिस्टम बंद नहीं करना है, ठीक है, वेट करना। और स्पेशली ये वाली फाइल जब अपडेट हो रही होगी, हो, हो रही होगी ना, तब आपको बिल्कुल खास ध्यान रखना है। उसका कारण ये है, जब ये अपडेट हो जाएगी, ठीक है, तब आपका सिस्टम ऑटोमेटिकली बंद नहीं होगा, ठीक है। जब ये पूरी अपडेट हो जाएगी तब आपके सामने दोबारा ये अपडेट का ऑप्शन मांगेगा, ठीक है। मैं थोड़ा दिखाता हूँ आपको। ये अभी राइट साइड में आप देख रहे हैं ना, वीडियो वाला बटन सा आ गया, तो अब ये दोबारा मांग रहा है, ठीक है। ये वीडियो का बटन आ चुका है और ये दोबारा मांग रहा है, तो अब ये बैक कर देना है आपको। अब आपको अपडेट की जरूरत नहीं है दबाने की। फिर आपको सिस्टम अपना बंद कर देना है। बंद करने के बाद में पेन ड्राइव निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पे खास ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद में आपको स्टेप फाइव में जाना है। ये आपकी स्किन है, स्किन डाउनलोड करनी है, ठीक है। सेम उसी तरह एक्सट्रैक्ट हेयर दबाएंगे। एक्सट्रैक्ट हेयर के बाद में upgrade dot L G U file आ जाएगी। हर हर फाइल जो है upgrade dot L G U के नाम से है, इसीलिए आपको बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप चलना, एक एक करके सबको डाउनलोड करना और उसके बाद में पेन ड्राइव में डालना, नहीं तो आपको कंफ्यूजन आ जाएगा। सेम अपना सिस्टम बंद करेंगे। बंद करने के बाद में चाबी से ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद में ये अपने आप फाइल को रीड करेगा, ठीक है। ये वाली फाइल भी थोड़ी सी लंबी है, इसकी भी कहानी वैसी ही है, ठीक है। पहले लोगो आएगा, उसके बाद में वीडियो वाला लोगो आएगा, वीडियो वाला लोगो के बाद में इस तरह से आपसे अपडेट मांगेगा, तो अपडेट कर देना, इसको दबा देना है। पर ये जब अपडेट ख़त्म हो जाएगी ना, जब सिस्टम आपका बंद होगा, बंद होने के बाद में फिर चालू होगा, फिर वो बारह पी एम करके लिख के वहाँ पे आएगा, उसके बाद में पी एम वाला वहाँ से बटन हट जाएगा, आप जब देखोगे, फिर ये अपडेट मांगेगा सब कुछ, ठीक है। तो इसको पूरा एक जितना भी चलता है इसको पूरा अपडेट होने देना है। सेम इस तरह से जब आपको टाइम आ जाएगा तब भी ऑफ नहीं करना है इसको, अभी भी कुछ नहीं करना, मतलब वेट करना है अभी भी, ठीक है। इसके बाद में जब ऐसी स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी ना, अब इसका मतलब है कि ये अपडेट हो चुका है। अब आपको अपडेट वाला बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बैक वाला जो बटन है ना, लेफ्ट साइड में जो एरो वाला बटन है, इसको आप प्रेस करेंगे और सेम इस तरह से आप पेन ड्राइव जो है अपनी निकाल सकते हैं। अब आप निकाल सकते हैं पेन ड्राइव, मतलब दोबारा अपडेट दबाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये लास्ट स्टेप हमारा बचा है, ये स्वाइप का कुछ इशू आता है तब उसके लिए बहुत ज़रूरी है। Same upgrade dot L G U file रहेगी, ठीक है। इसको भी कॉपी करके, मतलब कट करके पेस्ट कर देना है पेन ड्राइव में। फॉर्मेट करना बिल्कुल नहीं भूलना पेन ड्राइव को। सेम आपको फिर पेन ड्राइव लगानी है सिस्टम में। सिस्टम लगाने के बाद में कुछ ऐसा लोगो आएगा आपके सामने में। सारे स्टेप्स में ऐसा ही रहेगा, आपको परेशान नहीं होना है, गलत काम मत करना, धीरे धीरे करना है, ठीक है। तो ये स्वाइप वाला मोड आ गया, अब इसको अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद में सेम इसी तरह से ये पूरा अपडेट लेगा, सिस्टम अपने आप बंद हो जाएगा, फिर दोबारा ऑन होगा, डीबूट का लोगो आएगा, लोगो आने के बाद में टाइम वाला आएगा और अपडेट इन प्रोग्रेस दिखाएगा। तो जब तक ये पूरा कंप्लीट ना हो जाए आपको पेन ड्राइव बिल्कुल नहीं निकालनी है, अब भी नहीं निकालनी है। जब ये टाइम आ जाता है तब भी नहीं निकालनी है। लास्ट में क्या होगा, आपको फिर ये अपडेट मांगेगा, अब आप पेन ड्राइव निकाल सकते हो बैक का बटन प्रेस करके, ठीक है। जब ये दोबारा अपडेट मांगेगा, अभी बैक का बटन प्रेस किया, उसके बाद में आप पेन ड्राइव अपना रिमूव कर सकते हो, ठीक है। ये खास ध्यान रखना ये तीन चार फाइलों में। अब आपको मैं दिखाता हूँ, ये पूरी स्क्रीन एकदम हमारी चेंज हो चुकी है और ये सारा इतना अपडेट होने के बाद में आपका थोड़ा स्क्रीन lag करेगा। lag करने का रीज़न ये है कि इसकी रैम बहुत कम है और हमने बहुत सारी एप्लीकेशन इसमें डाल दी हैं, ठीक है। तो ये ऊपर में जो बटन देखना है ना, ये आपका वीडियो वाला बटन है और पेन ड्राइव में आपको वीडियोस जो है वो डालनी है, उसके बाद में आप आसानी से प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी वीडियो प्ले करने के दो तरीके हैं, आप डायरेक्ट ये वीडियो वाले बटन को भी दबा सकते हैं, नीचे सेटिंग वेटिंग में कुछ करने की जरूरत नहीं है। दूसरा तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपको स्क्रीन पे लेफ्ट टू राइट ऐसे स्वाइप करना है। स्वाइप करने के बाद में कुछ ऐसी यहाँ पे एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगी।
देख रहे हैं टीटी कमांड है, टास्क मैनेजर है, ठीक है। नोट्स अगर आपको बनाने हैं वीडियो के लिए यहाँ से भी आप जा सकते हैं, स्क्रीनशॉट अगर लेना है, ठीक है। तो ये कैलकुलेटर है, टाइमर भी है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। जैसे लेट सपोज मैं कैलकुलेटर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये कैलकुलेटर आपके सामने अभी खुल गया है।
तो चेक भी कर लेते हैं काम भी सही से कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो टू प्लस टू करके देखता हूँ, ठीक है, इक्वल टू ऊपर में देखेंगे आप आराम से फोर आ गया, ठीक है। तो एकदम सही काम भी कर रहा है, सी मतलब नॉर्मल जो कैलकुलेटर है, ठीक है। टू इंटू टेन करके देखता हूँ, फाइव मतलब फाइव इंटू टेन करके देखता हूँ, five into ten is equal to देखो ऊपर फिफ्टी आ गया आराम से, मतलब ये सही काम कर रहा है एकदम। तो अभी मैं आपको वीडियो चला के दिखा देता हूँ। ये पेन ड्राइव में ऑलरेडी मैंने दो वीडियोस जो हैं वो डाल के रखी हैं, ठीक है। तो ये पेन ड्राइव अपना आराम से यहाँ पे घुसा देंगे। उसके बाद में ये बताएगा कि यूएसबी में कुछ नहीं है, इस पेन ड्राइव में कुछ भी नहीं है, no media file in USB, ठीक है। ओके कर देना, इसका कोई रीज़न कोई इशू नहीं है। फिर आपको वीडियो वाले बटन पर क्लिक करना है, ठीक है, जो वीडियो यहाँ पे लिख रखा है, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे, आराम से थोड़ा एप्लीकेशन खुलने में टाइम लेगी क्योंकि lag करता है सिस्टम हल्का सा। तो इस तरह से आपके सामने में स्क्रीन खुलेगी फेवर मोड करके। इसके एक्सट्रीम लेफ्ट साइड में जो बटन है इसको प्रेस करेंगे तो आपके जो जो वीडियो डाल रखी होंगी यहाँ पे वो आपको शो करेगा, ठीक है। उस पर प्रेस करेंगे तो आपकी वीडियो जो है वो आराम से चलना शुरू हो जाएगी। इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बस ध्यान यही रखना सर, सिंपल सी बात है, अपने रिस्क पे करना। अगर आपका वारंटी में है, आपका जो नेविगेशन सिस्टम है, तब वारंटी वॉइड हो सकती है। और दूसरा रीज़न ये है कि सर देखो मेरी लिमिटेशंस रहती हैं कुछ, है ना। जो सिस्टम मेरे पास है उसी सिस्टम में कुछ ना कुछ मैं आ, कर सकता हूँ, मतलब अपडेट कर सकता हूँ। बाकी जो सिस्टम मेरे पास नहीं है उन पे मैं एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकता हूँ, ये मेरी थोड़ी मजबूरी है। तो आराम से वीडियो चल जा रही है, इसमें कोई दिक्कत आई नहीं मुझे, कोई परेशानी आई नहीं। बस स्टेप बाय स्टेप चलना, एक एक स्टेप करके ही मतलब आगे बढ़ना। ऐसा नहीं करना कि यार मतलब जल्दबाजी में काम नहीं करना, स्टेप बाय स्टेप चलना, ठीक है। तो इस तरह से आपका वीडियो आराम से चल जाएगा, ठीक है। मैंने पूरी कोशिश करी है आपको सही तरीके से बताने की, ये पूरी फ्री वीडियो है, इसमें कोई लेना देना नहीं है मेरे को पैसे का। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।